प्यारे दोस्तों, आज हम इस वीडियो में परीक्षा के दृष्टिकोण से भूगोल के सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक को देखने जा रहे हैं। इसमें परीक्षा उपयोगी सभी सिद्धांतों या संकल्पनाओं को इस प्रकार व्यवस्थित किया गया है कि इसे आसानी से याद किया जा सके। भूगोल विषय से आप चाहे जो भी परीक्षा दे रहे हों, आपको हर हाल में इन्हें याद करना ही होगा, क्योंकि इससे चार से पाँच प्रश्न हर परीक्षा में निश्चित रूप से आता है। तो आइए दोस्तों, इस महत्वपूर्ण टॉपिक को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम प्रवाल भित्तियों की उत्पत्ति से संबंधित सिद्धांतों को देखते हैं। निमज्जन या अवतलन सिद्धांत या सब्सिडेंस थियरी को डार्विन ने दिया था। इसे डार्विन एवं डाना का निमज्जन सिद्धांत भी कहते हैं। स्थिर स्थल या विलयन सिद्धांत या नॉन सब्सिडेंस थियरी मरे ने दिया था। हिमानी नियंत्रण सिद्धांत या ग्लेशियल कंट्रोल थियरी डेली ने दिया था। संशोधित अवतलन सिद्धांत डेविस ने दिया था। इसे हम एक बहुत ही आसान ट्रिक से याद करते हैं। सब्सिडेंस का सब, नॉन का ना और ग्लेशियल का जीएल, इन तीनों शब्दों को लेने से बनता है हमें सब ना जीएल। भोजपुरी का एक सेंटेंस बन गया, सब ना जीएल, कुछ लोग मर गए, सब ना जीएल। दूसरे तरफ प्रतिपादकों को इसी क्रम में याद करेंगे, डार्विन मरे डेली, डार्विन मरे डेली। तो इस तरह से ये एक के सामने एक आप याद कर लेंगे। आगे देखते हैं, पार्थिव एकता या सार्वभौमिक एकता का सिद्धांत ब्लास ने दिया था। यदि ऑप्शन में ब्लास नहीं होगा दोस्तों तो हम बोल्ट को टिक करेंगे, इसका ध्यान रखेंगे। उन, उन्होंने भी इस पे महत्वपूर्ण काम किया है। अगला है क्रियाशीलता यानी एक्टिविटी का सिद्धांत किसने दिया था? जीन ब्रुन्स ने दिया था। अन्योन्य क्रिया या इंटरेक्शन का सिद्धांत भी जीन ब्रुन्स ने दिया था। अब हम लोग भू राजनीति यानी विश्व सामरिक दृष्टि से संबंधित सिद्धांतों को देखते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। वैसे तो पूरा का पूरा जितना भी इसमें लिस्टेड है सिद्धांत वो सभी इंपॉर्टेंट है, कोई कम है और ज़्यादा है ये कहना बड़ा मुश्किल है। आपको हर हालत में इसे याद करना ही करना है। तो देखते हैं इसको। हृदय स्थल सिद्धांत या हार्टलैंड थियरी मैकिंडर ने दिया था। रिमलैंड सिद्धांत या रिमलैंड थियरी स्पाइकमैन द्वारा प्रतिपादित था। समुद्री शक्ति संकल्पना या सी पावर कंसेप्ट एटी महान ने दिया था। भूसामरिक प्रदेशों की संकल्पना कुहन द्वारा प्रतिपादित की गई। वायु शक्ति संकल्पना के प्रतिपादक सेवेरस्की थे। भू राजनीतिक संकल्पना या जियो पॉलिटिकल कंसेप्ट हाउसोफर ने दिया था। वृद्धि ध्रुव संकल्पना यानी ग्रोथ पोल थियरी पैराक्स ने दिया था। दोस्तों, आप लोगों से मैं बार बार कहता हूँ, आप हिंदी नाम न याद करके इंग्लिश नाम याद कीजिए, क्योंकि हिंदी में भी इंग्लिश वाला ही नाम दे देता है। जैसे देखिए नौवें नंबर पर लिखा है रिमलैंड सिद्धांत, इंग्लिश में भी रिमलैंड थियरी। इसी तरह से हृदय स्थल सिद्धांत को भी हिंदी में लिख देगा हार्टलैंड थियरी। इसलिए आप इंग्लिश को ही ज़्यादातर कोशिश कीजिएगा याद करने का। अब इसको याद कैसे करेंगे, बड़ा मज़ेदार तरीका है, ध्यान दीजिए, तुरंत याद हो जाएगा। गाना आप सुने होंगे, धड़कन फिल्म का है, कोई हंसेगा नहीं, मैं पहले ही बता दे रहा हूँ। तो गाना है, तुम दिल की धड़कन में रहते हो, रहते हो, तुम नहीं मैं, दिल में तुम नहीं रहते हो, मैं रहता हूँ, यानी हार्ट में मैं, मैकिंडर, हार्टलैंड थियरी मैकिंडर ने दिया था। रिमलैंड थियरी का आर और स्पाइकमैन का एस, आर एस। तो जब हम अल्फाबेटिकली देखते हैं P Q R S, R के बाद एस, यानी रिमलैंड स्पाइकमैन ने दिया था, ये याद हो गया। सी पावर कंसेप्ट, तो समुद्र शक्ति जिसमें होगी वो बहुत ही महान आदमी होगा, तो इस तरह से समुद्री शक्ति संकल्पना किसने दिया था, महान ने, ये याद हो गया। जियो स्ट्रेटेजिक कंसेप्ट, जियो का जी और के का कुहन, जी के, यानी कि जियो स्ट्रेटेजिक कंसेप्ट कुहन ने दिया था। वायु शक्ति यदि आपको लेना है तो सवेरे सवेरे आपको मॉर्निंग वॉक पे निकलना होगा, तो वायु शक्ति संकल्पना किससे हो गया, सवेरे सेवेरेस्की ने, इस तरह से याद हो गया दोस्तों। भू राजनीति, जियो का जी और हाउसोपर का हाँ, जी हाँ आई बोलती है ना महिलाएं, बुलाते हैं तो जी हाँ आई, तो जियो पॉलिटिकल कंसेप्ट हाउसोफर ने दिया था। वृद्धि ध्रुव संकल्पना, अब आगे चलते हैं हम लोग। वृद्धि ध्रुव संकल्पना यानी ग्रोथ पोल थियरी, इसको भी इंग्लिश में याद रखिएगा, आसानी से उससे अच्छा से बोल पा रहे हैं। ग्रोथ पोल थियरी किसने, पैराक्स ने दिया था। पैराडाइम शिफ्ट की अवधारणा कुहन ने दिया था। नवोन्मेषी प्रसार का सिद्धांत, इससे तो बढ़िया इसको इंग्लिश में याद कर ले हम लोग। इनोवेशन डिफ्यूजन थियरी किसने दिया था, यानी टी हैगरस्ट्रैंड ने दिया था। जियोग्राफिकल ट्रीटीज की संकल्पना किसने दी थी, स्ट्रेबो ने। अब हम लोग देखेंगे नगर प्रभाव क्षेत्र यानी अमलैंड के सीमांकन के कौन-कौन से सिद्धांत और विधि हैं, उसको याद करेंगे। तो सबसे पहले है गुरुत्व मॉडल यानी ग्रेविटेशनल मॉडल कैरी ने। फुटकर गुरुत्व का नियम रिटेल ग्रेविटेशनल रूल किसने दिया था, रैली ने।
अलगाव बिंदु सिद्धांत यानी ब्रेकिंग पॉइंट थियरी, ये बहुत पूछता है, अलग से क्वेश्चन पूछ देता है, और सब तो मैच द कॉलम में पूछेगा, इसको अलग से पूछ देता है। ब्रेकिंग पॉइंट थियरी किसने दिया है, तो पीडी कन्वर्स, इसको जरूर याद रखिएगा। थीसेन बहु-, बहुभुज विधि, तो थीसेन पॉलीगॉन कंसेप्ट थीसेन ने दिया था, ये तो याद हो गया। लेकिन ये पूछता है कि थीसेन विधि को सबसे पहले किसने प्रयोग में लाया, तो इसको सबसे पहले बोग ने लाया दोस्तों, इसको याद रखिएगा, आगे भी मैं लिखा हूँ इसको। चलिए हम लोग देखते हैं नगरीय आकार की यानी अर्बन मार्फोलॉजी से संबंधित थियरी को। इसमें तीन थियरीज दी गई हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, अक्सर परीक्षा में पूछा जाता है। वैसे आपको मैं बता चुका हूं कि कोई भी ऐसा प्रश्न नहीं है जिसको छोड़ा जाए और किसी को कम या ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया जाए, लेकिन फिर भी उसमें ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। संकेंद्रीय पेटी सिद्धांत, कॉन्सेंट्रिक जोन थियरी बर्गेस ने दिया था। खंडीय सिद्धांत होमर हायट ने दिया था। बहुनाभिक सिद्धांत यानी कि मल्टी न्यूक्लियाई थियरी हैरिस एवं उलमैन। तो बहुनाभिक को तो अभी मैं याद करा दूंगा आपको। देखिए बर्गेस, होमर हायट अकेले अकेले बेचारे हैं ये, लेकिन यहाँ पे बहुनाभिक में मतलब बहुत से नाभिक केंद्र बहुत सारे होंगे, न्यूक्लियस बहुत सारे होंगे, तो यहाँ पे बहुत सारे इसके प्रतिपादक भी हैं, दो ठे हैं, हैरिस एवं उलमैन। तो ऐसे इस तीनों में से आप अंदर कर, अंतर करके इसको आप छाट लेंगे। और भी नगरीय भूगोल से संबंधित कुछ कंसेप्ट्स हैं, उनको याद करते हैं। नगरीय परिमंडल प्रतिमान किसने दिया था? वेंस ने। सीबीडी की संकल्पना का प्रतिपादन कोल्बी ने किया था। मेगालोपोलिस की अवधारणा जीन गाटमैन ने दिया था। सन्नगर की अवधारणा यानी कंसेप्ट ऑफ कनर्वेशन, सन्नगर यानी कनर्वेशन इसको कहते हैं, इसको पैट्रिक गिडीज ने दिया था। प्राइमेट सिटी का नियम, law of primate city, Mark Jefferson बहुत इंपॉर्टेंट है। कोटि आकार नियम, रैंक साइज रूल के प्रथम विचारक, सबसे पहले विचार किसने प्रस्तुत किया था रैंक साइज रूल का, तो इसका आयर बैक ने किया था, इसको भी याद कर लेंगे, सभी इंपॉर्टेंट है। कोटि आकार का नियम यानी रैंक साइज रूल पर महत्वपूर्ण कार्य किसका है? जी के जीफ का है। फ्यूज्ड ग्रोथ थियरी यानी संयुक्त वृद्धि सिद्धांत गैरिसन ने दिया था। सेंट्रल प्लेस थियरी यानी केंद्रीय स्थल सिद्धांत किसने दिया था? क्रिस्टालर ने दिया था। गार्डन सिटी का विचार किसने रखा था? इवेंजर होवार्ड ने। थीसेन विधि का सर्वप्रथम प्रयोग, पीछे मैं अभी इनका नाम लिया था, तो इसको बोग ने इसका सबसे पहले प्रयोग किया था। आगे देखते हैं फसल संयोजन यानी क्रॉप कॉम्बिनेशन पद्धति जो थी वो जेसी वीवर ने दिया था। क्रॉप कॉम्बिनेशन जो पद्धति थी वो किसने दिया था? जेसी वीवर ने। सीक्वेंशियल ऑक्यूपेंस की संकल्पना किसने दी थी?
विटलसी ने दी थी। सस्य विविधता यानी क्रॉप डाइवर्सिटी का कंसेप्ट भाटिया ने दिया था। अब हम लोग कार्स्ट प्रदेश में कंदराओं केव की उत्पत्ति से संबंधित सिद्धांतों को देखते हैं। इसमें मैच द कॉलम में ये क्वेश्चन बहुत आता है, इसलिए आप इसको याद रखेंगे। अपघर्षण या आक्रमण सिद्धांत, कोरेजन या इन्वेजन थियरी, मैलाट आदि लिखा गया। मैलाट ही केवल ऑप्शन में आता है, आदि लिखा गया यानी कि बहुत सारे विद्वान इसमें सम्मिलित थे, लेकिन मैलाट भी ज़्यादा फेमस है, परीक्षाओं में यही शब्द आता है, तो मैलाट याद रखेंगे। दो चक्रीय सिद्धांत या टू साइकिल थियरी डेविस ने दिया था। भौम जल स्तर सिद्धांत यानी वाटर टेबल थियरी स्विनर्टन ने दिया था। स्थैतिक जलमंडल या static water zone theory Gardner ने दिया था। तो दोस्तों ये जो चार सिद्धांत थे वो कंदराओं की उत्पत्ति से थे। अब आगे देखते हैं, भूगोल में इडियोग्राफिक दृष्टिकोण को किसने अपनाया था? तो हार्टशोर्न ने अपनाया था। UGC NET का यह बहुत ही फेवरेट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है इडियोग्राफिक से रिलेटेड क्वेश्चन। आगे देखते हैं, single cell circulation model Hedley ने दिया था। Geographical pivot of history Mackinder की रचना है, हार्टलैंड थियरी में से संबंधित है, ये एक एसे था इसी नाम से, तो इसमें geographical pivot of history Mackinder ने दिया था। ध्रुवीय वाताग्र सिद्धांत पोलर फ्रंट थियरी किसने दिया था? जर्कनीज। कई जगह किताबों में लिखा मिलेगा बर्कनीज। बर्कनीज और जर्कनीज दोनों एक ही है। इंग्लिश वाला आप देख लेंगे बी जे से, तो कई लोग बी से उच्चारण करते हैं तो बर्कनीज हो जाता है, और जे से लेते हैं तो जर्कनीज होता है, हो जाता है, इसलिए आप कंफ्यूजन में नहीं पड़ेंगे, इसका ध्यान रखेंगे। वायु राशि एयर मास की संकल्पना कुछ किताबों में जर्कनीज लिखा हुआ मिलता है, आप कंफ्यूजन में मत पड़िएगा, इसको बर्जरान या बर्गरान दोनों लिखा मिलता है। नीचे लिखा हुआ स्पेलिंग आप देख लीजिए, B E R G E R N, तो जी को कोई ज लिखता है, कोई ग लिखता है, इस तरह से बर्जरान या बर्गरान दोनों सही है। जर्कनीज जिस किताब में होगा वो गलत है। आगे हम लोग वर्षण से संबंधित तीन सिद्धांत है उसको देखते हैं, जिसमें पहला ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अक्सर परीक्षाओं में आता है, हिम क्रिस्टल सिद्धांत, आइस क्रिस्टल थियरी। किसने दिया था? बर्जरान ने। यानी वायु राशि की संकल्पना बर्जरान ने दिया था और हिम क्रिस्टल आइस क्रिस्टल थियरी को भी बर्जरान ने दिया था। मेघ अस्थिरता सिद्धांत फंडिसेन ने दिया था। लवणीय उच्छ्वसन सलाइन एक्सहेलेशन थियरी को हेले ने दिया था। तो इसको भी याद रखेंगे आप लोग। आगे चलते हैं, क्यूमुलेटिव काजेशन मॉडल मिर्डाल ने दिया था। इसको याद रखिएगा, ये सब नेट वगैरह में बहुत इंपॉर्टेंट सब क्वेश्चन है, ये अलग से दिए गए हैं जरूर, लेकिन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Theory of circular and cumulative causation ऊपर दिया गया है आपको, क्यूमुलेटिव काजेशन मॉडल या theory of circular and cumulative causation, ये दोनों नाम अलग अलग देता है, दोनों का यही होता है आपका जी मिर्डाल इसके प्रतिपादक हैं। डिपेंडेंसी मॉडल या थियरी जी फ्रैंक ने दिया था। कोर पेरिफेरी मॉडल और थियरी ऑफ स्पेशियल इंटीग्रेशन, ये दोनों फ्रीडमैन ने दिया था। समय स्थल संपीड़न संकल्पना यानी टाइम स्पेस कंप्रेशन या time space distanciation theory David Harvey ने दिया था। समय स्थान का सिद्धांत असीम वार्न ने दिया था। काल स्थान भूगोल की अवधारणा हैगर स्ट्रैंड ने दिया था। पार्श्वीय समतलन यानी कि lateral planation theory G K Gilbert ने दिया था। ये पेडिमेंट रचना से संबंधित है। धारा दक्षता और क्षमता सिद्धांत यानी स्ट्रीम कॉम्पिटेंसी एंड कैपेसिटी, ये भी जी के गिलबर्ट ने ही दिया था। अब ढाल के विकास से संबंधित हम तीन सिद्धांतों को देख लेते हैं जो परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण है। ढाल पतन सिद्धांत स्लोप डिक्लाइन थियरी डेविस का है। ढाल प्रतिस्थापन सिद्धांत यानी स्लोप रिप्लेसमेंट थियरी पेंक का है, वाल्थर पेंक। समानांतर निवर्तन सिद्धांत पैरेलल रिट्रीट थियरी किंग द्वारा प्रतिपादित की गई है। अब आगे चलते हैं, इन तीनों को आप याद कर लेंगे। अब आगे चलते हैं। स्थानिक पादप की संकल्पना एडी कैंडोल ने दिया था। भूसन्नति या भू अभिनति जिसे जियोसिंक्लाइन कहते हैं, उससे संबंधित तीन चीज़ों का हम याद रखेंगे। भूसन्नति संकल्पना जियोसिंक्लाइन कंसेप्ट हाल ने दिया था, जबकि जियोसिंक्लाइन शब्द डाना ने दिया था, और जियोसिंक्लाइन कंसेप्ट का सबसे अधिक विकास या इसका संवर्धन जो किया था हाग ने किया था। तो इन तीनों को याद रखिएगा, अक्सर पूछता है कि जियोसिंक्लाइन शब्द किसने दिया था, डाना ने दिया था। इस पर सर्वाधिक काम किसका है, तो हाग का है। अब हम लोग पर्वत निर्माण से संबंधित सिद्धांतों को देखेंगे। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। मैं बार बार कह रहा हूँ कि यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है, उससे कहने से मत आप कंफ्यूजन में पड़िएगा, बस यही देखना है, पूरा का पूरा आपको याद करना ही है, चाहे जैसे याद कीजिए। मैं तो कहता हूँ इसको डाउनलोड करके आप रख लेंगे और इसको बार बार, जैसे आप नहा रहे हो, खाना खा रहे हो, कोई गेम खेल रहे हो, आपको पढ़ने में मन न लगता हो, उस समय इस वीडियो को आप चला लीजिए और सुनते रहिए। नहीं भी ध्यान देंगे तब भी आपको जैसे हनुमान चालीसा पढ़ते पढ़ते कब याद हो जाता है, वैसे ही ये भी है कि आपको कब याद होगी आपको पता भी नहीं चलेगा, ऐसे बैठ के याद करेंगे तो वो होने वाला है नहीं। तो चलिए आगे चलते हैं, पर्वत निर्माण से संबंधित सिद्धांतों को देखते हैं। भूसन्नति सिद्धांत, जियो सिंक्लाइन और ओरेगन थियरी, कोबर का है भूसन्नति सिद्धांत पर्वत निर्माण से संबंधित। ऊपर है भूसन्नति सिद्धांत जो है संकल्पना, और यहाँ पे पर्वत निर्माण से संबंधित भूसन्नति सिद्धांत किसने दिया था? तो कोबर ने, ध्यान रखिएगा उसमें आता है पर्वत निर्माण संबंधित। संवहन तरंग या कन्वेक्शन करेंट थियरी किसने दिया था? होम्स ने दिया था। तापीय संकुचन सिद्धांत जेफरीज ने दिया था। रेडियो सक्रियता सिद्धांत या तापीय चक्र सिद्धांत जाली ने दिया था। स्लाइडिंग कॉन्टिनेंट थियरी डेली ने दिया था। प्लेट टेक्टोनिक सिद्धांत में सर्वाधिक योगदान किसका था? हैरी हेस का था। तो दोस्तों ये सब पर्वत निर्माण से संबंधित सिद्धांत थे, इसे जरूर से याद कर लीजिएगा। आगे चलते हैं, सागर नितल प्रसरण सिद्धांत, sea floor spreading theory Harry Hess ने दिया था। इसे प्लेट टेक्टोनिक थियरी में इसको सिद्धांत को दिया था उन्होंने। पंकिल धारा यानी टर्बिडिटी करेंट थियरी डेली ने दिया था। ये समुद्री कैनियन के निर्माण से संबंधित ये सिद्धांत है, पंकिल धारा टर्बिडिटी करेंट थियरी ये डेली ने समुद्री कैनियन से संबंधित है। संयुक्त क्षेत्र सिद्धांत यूनिफाइड फील्ड थियरी जोन्स ने दिया था। Hydraulic slope theory R E Horton ने दिया था, ये ढाल विश्लेषण से संबंधित है। निर्णयकारी model decision making model Wolpert ने दिया था। आगे चलते हैं, पुच्छल तारा परिकल्पना। दोस्तों अब हम लोग आ गए पृथ्वी व ग्रहों की उत्पत्ति से संबंधित सिद्धांतों को देखेंगे। उसमें सबसे पहले हम अद्वैतवादी संकल्पना को देखेंगे। अद्वैतवादी का मतलब होता है मोनिस्टिक, यानी कि एक ही तारे से उत्पत्ति की बात कही गई है। अद्वै द्वैतवादी यानी कि डुअलिस्टिक में दो या दो से अधिक पिंडों की कल्पना की गई जिससे कि इनका निर्माण हुआ। इस तरह से ये बांटा गया है। तो अभी हम लोग मोनिस्टिक यानी अद्वैतवादी को देखेंगे। इसमें चार परिकल्पनाएं हैं। पुच्छल तारा परिकल्पना यानी कॉमेट हाइपोथेसिस बफन ने दिया था। वायव्य राशि परिकल्पना गैसियस हाइपोथेसिस कांट ने दिया था। निहारिका परिकल्पना या नेबुलर हाइपोथेसिस लाप्लास ने दिया था। उल्कापिंड परिकल्पना लॉकियर ने दिया था। इसको भी बहुत आसानी से याद कर सकते हैं। बफन का पूरा नाम है कास्ते द बफन, कास्ते, ठीक है। तो कास्ते का का, कांट का का और लाप्लास का ला और लाकियर का ला ले लेते हैं तो बनता है का का ला ला। तो क्रम से याद रहेगा, सबसे पहले परिकल्पना, सबसे पहली परिकल्पना किस किसकी थी? कास्ते द बफन की। फिर का का कांट की, लाप्लास याद रखेंगे, लाकियर बाद में आ जाएंगे। तो इस तरह से याद हो जाएगा आपको, और इधर से आप इनको क्रम से इसको याद करेंगे, काका लाला याद रखिएगा। ये आपका मोनेस्टिक हाइपोथेसिस है। आगे चलते हैं द्वैतवादी संकल्पनाओं में, तो इसमें है ग्रहाणु परिकल्पना चैम्बरलिन एवं मोल्टन ने दिया था। ज्वारीय परिकल्पना tidal hypothesis James James Jeans ने दिया था। द्वैतारक परिकल्पना रसेल ने दिया था। विखंड का सिद्धांत यानी फिजन थियरी रासजन ने दिया था, विखंडन का सिद्धांत। नौतारा परिकल्पना नोवा हाइपोथेसिस होयल व लिटिलटन ने दिया था। सीफील्ड साध्य थियरी बनर्जी ने दिया था। सीफील्ड साध्य थियरी आपको बनर्जी ने दिया था। अंतरतारक धूलि परिकल्पना ऑटो स्मिड ने दिया था। बिग बैंग थियरी और स्फीति सिद्धांत ये दोनों आधुनिक सिद्धांत के अंतर्गत आते हैं। तो बिग बैंग सिद्धांत, बिग बैंग थियरी इसको कहते हैं, जॉर्ज लैम्पेंटेयर ने दिया था। Big bang theory George Lemaitre ने दिया था, इसको याद रखिएगा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। स्फीति सिद्धांत एलेन गुथ, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। सब इंपॉर्टेंट है, बार बार मैं एक दो पे रुक जाता हूँ तो आप इसमें कंफ्यूजन मत पड़िएगा, हर हाल में आपको सबको याद करना है यदि आपको परीक्षा में टॉप पे बने रहना है तो, क्योंकि इसके बिना कोई भी परीक्षा कोई निकाल नहीं सकता है, क्योंकि ये पढ़े लिखे लड़के ही इसको कर पाते हैं और वही मेरिट में आगे जाते हैं। समान क्वेश्चन तो सब लोग कर लेते हैं। अब आगे देखते हैं, खगोलिकी से संबंधित है विस्तृत ब्रह्मांड सिद्धांत, expanding universe theory Edwin Hubble ने दिया था। सूर्य केंद्रित सिद्धांत कापरनिकस ने दिया था। ग्रह गति नियम laws of planetary motion Kepler ने दिया था। तो दोस्तों इस तरह से ये हो गया। अब आगे चलते हैं, महाद्वीप एवं महासागर नीतल की उत्पत्ति से संबंधित कुछ सिद्धांत हैं, उनको याद कर लेते हैं। आपको ये भी याद करना है कि ये सिद्धांत किसने दिया, और कई बार पूछता है चतुष्फलक सिद्धांत किससे संबंधित है, तो महासागर महाद्वीप की उत्पत्ति से संबंधित है, डेल्टा की उत्पत्ति से संबंधित है, ज्वार भाटा संबंधित, ऐसे ऑप्शन दे देगा। इसलिए आपको उन सिद्धांतों को ये भी याद रखना है कि कौन सा सिद्धांत किससे संबंधित है और वह सिद्धांत किसने दिया है। तो ये सभी जो है महाद्वीप एवं महासागर नीतल की उत्पत्ति से संबंधित है जो देखने जा रहे हैं। चतुष्फलक सिद्धांत लोथियन ग्रीन ने दिया था। महाद्वीपीय प्रवाह कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थियरी वेगनर ने दिया था। डिस्प्लेसमेंट हाइपोथेसिस भी वेगनर ने ही दिया था। इस तरह से कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थियरी और डिस्प्लेसमेंट हाइपोथेसिस दोनों वेगनर ने दिया था। महाद्वीपीय प्रवाह परिकल्पना, ध्यान दीजिएगा, जो वेगर, वेगनर का था वह महाद्वीपीय प्रवाह सिद्धांत था और ये यहाँ पे है महाद्वीपीय प्रवाह परिकल्पना है। तो परिकल्पना किसने दिया था? बी टेलर ने दिया था। अनुक्रमिक विस्तरण परिवहन नेटवर्क मॉडल यानी sequential expansion transport network model को टाफे, मारिल एवं गुल्ड ने दिया था। अब हम लोग अपरदन चक्र से संबंधित संकल्पनाओं, सिद्धांतों को देखेंगे। इससे तो निश्चित रूप से एक क्वेश्चन आता है, इसको देखिएगा आप लोग। अपरदन चक्र या भौगोलिक चक्र को डेविस ने दिया था। अपरदन चक्र यानी साइकिल ऑफ इरोजन को ही क्या कहा गया? डेविस ने भौगोलिक चक्र यानी कि जियोग्राफिक साइकिल कहा है। तो दोनों टर्म एक ही हैं। आगे जो है शुष्क अपरदन चक्र एवं हिमानी अपरदन चक्र का भी प्रतिपादन डेविस ने किया था। इसको याद रखिएगा, शुष्क अपरदन चक्र, हिमानी अपरदन चक्र और भौगोलिक चक्र का प्रतिपादन डेविस ने किया था। मार्फोलॉजिकल सिस्टम पेंक द्वारा प्रतिपादित किया गया। पेडीप्लेनेशन चक्र एलसी किंग ने प्रतिपादित किया। पैनप्लेनेशन चक्र क्रिकमे द्वारा दिया गया। परिहिमानी यानी पेरीग्लेशियर अपरदन चक्र पेल्टियर द्वारा दिया गया। कार्स्ट अपरदन चक्र बीदी द्वारा दिया गया। इनको जरूर से याद कीजिएगा दोस्तों। आगे अभी भी अपरदन चक्र से ये दिए गए हैं। सवाना का अपरदन चक्र पुग एवं थॉमस द्वारा प्रतिपादित किया गया। एपिसोडिक इरोजन थियरी को सम्स एवं लिचटी ने दिया था। इरोजन से संबंधित कुछ शब्दावलियां इसमें हैं, जैसे पेनीप्लेन। पेनीप्लेन को डेविस ने दिया था। पेनीप्लेन क्या है? जो डेविस के अपरदन चक्र में अंतिम अवस्था में जो संप्राय मैदान है उसी के लिए इन्होंने टर्म इस्तेमाल किया था पेनीप्लेन। इसको डेविस ने दिया था। इसी के बदले अन्य विद्वानों ने भी शब्दावलियां उपयोग की हैं और इसको मैच द कॉलम में आता है ये सभी। आगे है पैन प्लेन को क्रिकमे ने दिया था, पेडीप्लेन को किंग ने दिया था, पैन फैन को लासन ने दिया था और इच प्लेन को थॉमस ने दिया था। अब इसको देखिए कैसे याद करेंगे, आप लोग अपना भी कुछ कंसेप्ट डेवलप कर सकते हैं, लेकिन मैं तो ऐसे ही याद किया था। आप देख लीजिए, पेनी का पेनी ले लीजिए, डेविस का डे, पेनी डे, पैन प्लेन का पैन ले लीजिए, क्रिकमे का क्री ले लीजिए, पैन क्री। उसका से पेडी के, पैन ला कहते हैं पेन ले आ, वही पैन ला। और ई था कि ऊ था नहीं बोलते हैं, ई था ऊ था, कौन था, ई था, तो ईच प्लेन ई से और था से थॉमस हो जाएगा। ऐसे याद कर सकते हैं आसानी से, आप इस टर्म को याद रखेंगे तो आसानी से अंतर आप कर लेंगे। इंड्रम्प और प्राइमारम्प शब्द पेंक ने इस्तेमाल किया है। इंड्रम्प जो है अपरदन के अंतिम अवस्था को दर्शाता है और प्राइमारम्प ये प्रारंभिक अवस्था को बताता है। सागरीय अपरदन चक्र डेविस व जॉनसन ने दिया था। इस तरह से दोस्तों आप लोगों ने अपरदन चक्र को देख लिया। आगे चलते हैं, आइसोस्टेसी से संबंधित कुछ देख लेते हैं। क्षतिपूर्ति तल संकल्पना यानी लेवल ऑफ कंपनसेशन किसने दिया था? प्राट ने दिया था। और स्टेटमेंट है एक, बड़ा स्तंभ कम घनत्व, छोटा स्तंभ अधिक घनत्व। इसको इंग्लिश को देखिए, bigger the column lesser the density, smaller the column greater the density. इसको भी प्राट ने दिया था। अगला है समान घनत्व परंतु गहराई में भिन्नता या uniform density but varying thickness. अब इसको कैसे याद करेंगे, कौन एरी का है कौन प्राट का है, तो देखिए बहुत आसान है। बिगर बी यह है कॉन्सोनेंट और इधर प्राट के नाम में पी है कॉन्सोनेंट, तो कॉन्सोनेंट कॉन्सोनेंट से आप कर लेंगे इसको आसानी से अलग, नहीं भी याद है तो बी और पी। और दूसरा वाला है uniform density but varying thickness, इधर एरी है तो इन दोनों में वावेल दिया हुआ है, यू यूनिफॉर्म में और ए एरी में। तो इस तरह से आप जब ये दोनों में आता है कंफ्यूजन होता है कि कौन प्राट का था कौन एरी का था, तो इससे आप अंतर कर लेंगे। रूपांतर भ्रंश की संकल्पना टूजो बिंसल ने दिया था। प्लिस्टोसीन हिमयुग का सर्वप्रथम प्रमाण लुई अगासीज ने दिया था। अब हम लोग ज्वार भाटा की उत्पत्ति से संबंधित सिद्धांतों को देखने जा रहे हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें देखिए संतुलन सिद्धांत यानी इक्विलिब्रियम थियरी न्यूटन ने दिया था। प्रगामी तरंग सिद्धांत यानी प्रोग्रेसिव वेव थियरी वेवेल ने दिया था। नहर सिद्धांत या कैनाल थियरी एरी ने दिया था। गतिक सिद्धांत या डायनामिकल थियरी लाप्लास ने दिया था। स्थैतिक तरंग सिद्धांत या स्टेशनरी वेव थियरी हैरिस ने दिया था। अब इसको याद कैसे करेंगे, ये देखिए, सबका पहले इंग्लिश वर्जन आप लीजिएगा, ई इक्विलिब्रियम का ई और न्यूटन का एन टी, तो ई एन टी हो गया। अगला है प्रोग्रेसिव वेव, तो पी, और इसका वेवेल का एच, तो पीएच ब्लड का मान होता है, पीएच वैल्यू निकालते हैं पीएच। उसका से कैनाल का सी और एरी का ए, सी ए, सी ए होते हैं ना जो कंपनियां वगैरह सी ए रखती हैं, वही सी ए हो गया। उसके बाद से डायनामिक का डी और लाप्लास का एल, तो डी एल बन गया। डी एल बिना गाड़ी नहीं चला सकते हम, पकड़ में आ जाएंगे। स्टेशनरी का स्टेशन और हैरिस का है स्टेशन है। इस तरह से भी इसको याद कर सकते हैं, या एक बेहतरीन इसका स्लोगन है उसे याद कीजिए। ई एन टी डिपार्टमेंट जानते होंगे, आँख नाक कान वाला डिपार्टमेंट, ई एन टी फार्मा के, ई एन टी कोई फार्मा है उसके सी ए का डी एल स्टेशन पर है। कहाँ पे है? उसके सी ए का डी एल स्टेशन पर है। तो ई एन टी, इसे आप ऊपर वाला ले लेंगे, इक्विलिब्रियम न्यूटन हो गया, और फार्मा का केवल पी एच इस्तेमाल करना है तो इसमें प्रोग्रेसिव आई एच से हेवेल हो गया, और सी ए, सी ए से कैनाल थियरी और ए से एरी हो गया। डी एल, डी एल से आपको बता ही दिए थे डायनामिक, और एल से लाप्लास, स्टेशन स्टेशनरी है का हैरिस ने। तो ऐसे आप जो भी आपको आसान लगे इस तरह से आप इसको दिमाग में बैठा लीजिए, ताकि मैच द कॉलम या सिंगल भी आवे तो आप उसको आसानी से चूज कर सकें। आगे चलते हैं, कृषि एवं उद्योगों के स्थानीकरण से संबंधित सिद्धांत को देखते हैं। फसल सघनता या तुलनात्मक लाभ का सिद्धांत किसने दिया था? वान थ्यूनेन ने दिया था। औद्योगिक स्थानीकरण सिद्धांत या न्यूनतम परिवहन लागत सिद्धांत या theory of location of industries या लीस्ट ट्रांसपोर्ट कास्ट थियरी, यानी कि least transport cost theory Weber ने दिया था। इसका सन भी आप लोग याद कर लीजिए, कब दिया था वेबर ने यह थियरी? 1909 में। PGT में ये 2013 PGT में ये पूछा था कि वेबर ने अपना सिद्धांत किस सन में दिया था, 1909 में। तो याद रखेंगे आप लोग। बाजार प्रतिस्पर्धा सिद्धांत, मार्केट कंपटीशन थियरी, फेटर व होटेलिंग ने दिया था। न्यूनतम लागत सिद्धांत, लीस्ट कास्ट थियरी, हूवर ने दिया था। ध्यान दीजिएगा, हूवर ने लीस्ट कास्ट थियरी दिया था और वेबर ने लीस्ट ट्रांसपोर्ट कास्ट थियरी दिया था। तो इसमें अंतर आप करके समझ के रखिएगा। अधिकतम लाभ का सिद्धांत, मैक्सिमम प्रॉफिट थियरी, स्मिथ ने दिया था। षटकोणीय बाजार क्षेत्रों के गतिशील संतुलन संकल्पना फ्रीडमैन ने दिया था। अब जनसंख्या भूगोल से संबंधित कुछ सिद्धांत देख लेते हैं, कुछ थियरी देख लेते हैं। अनुकूलतम जनसंख्या सिद्धांत यानी optimum population theory Edwin Cannan ने दिया था। जनांकिकी संक्रमण सिद्धांत या डेमोग्राफिक ट्रांजिशन थियरी नोटेस्टीन ने दिया था। एक चीज ध्यान दीजिएगा आप लोग, थॉम्सन एवं नोटेस्टीन का भी ये जनांकिकी संक्रमण सिद्धांत कहा जाता है। यदि नोटेस्टीन नहीं है तो आप थॉम्सन पे टिक करेंगे, इसका ध्यान रखिएगा आप लोग। दोनों ही प्रतिपादक एक साथ आवे तो दोनों एक साथ रहेंगे, अलग अलग हैं तो नोटेस्टीन को पहले टिक करेंगे। आगे देखिए, द्वितीय जनसांख्यिकी संक्रमण की अवधारणा वेंडी काने की थी। जनसंख्या का लॉजिस्टिक वक्र सिद्धांत पर्ल रीड ने दिया था।
अब हम लोग प्रवास से संबंधित कुछ सिद्धांतों को जो महत्वपूर्ण है उन्हीं को यहाँ दिया गया है। गुरुत्व मॉडल, ग्रेविटी मॉडल, रैली का न्यूनतम प्रयास सिद्धांत या लीस्ट एफर्ट थियरी जी के जिफ ने दिया था। अंतरालयी अवसर या प्रतियोगी प्रवासी मॉडल या इंटरवेनिंग अपॉर्चुनिटी या कॉम्पिटेटिंग माइग्रेंट्स मॉडल स्टोफर ने दिया था। गतिशील संक्रमण सिद्धांत या मोबिलिटी ट्रांजिशन थियरी जेलिंस्की ने दिया था। डिस्पर्सन एब्जॉर्प्शन थियरी रेवेंस्टीन द्वारा प्रतिपादित किया गया था। आगे देखते हैं, प्रत्यास्थ पुनश्चलन सिद्धांत या elastic rebound theory H F Reid द्वारा दिया गया। आधार तल की संकल्पना यानी बेस लेवल ऑफ इरोजन का कंसेप्ट पावेल द्वारा दिया गया। Concept of spread and backwash Gunnar Myrdal द्वारा दिया गया। आर्थिक वृद्धि की अवस्थाएँ stages of economic growth model Rostow द्वारा दिया गया। रोस्टो ने पांच जो है कि अवस्थाएं बताई थी वृद्धि की, उसको भी पूछा जाता है। परिघटनावादी उपागम, ये कुछ अप्रोचेज हैं और उनके प्रतिपादक या समर्थक उससे जुड़े हुए हैं, उसको यहाँ पे दिया गया है। इसमें प्रतिपादक और समर्थक दोनों हैं। तो परिघटनावादी उपागम यानी फेनोमेनोलॉजिकल अप्रोच का प्रतिपादन रेल्फ ने किया था। आदर्शवादी उपागम या आइडियलिस्टिक अप्रोच का प्रतिपादन गुलके ने किया था। मानववादी भूगोल या ह्यूमनिस्टिक Geography का जो प्रतिपादन तुआन ने किया था। आचारपरक भूगोल यानी बिहेवियरल Geography से संबंधित हैं किर्क, बुलपर्ट व प्रेड आदि और भी लोग हैं। प्रत्यक्षवाद यानी पॉजिटिविज्म के प्रतिपादक अगस्त काम्टे थे। कल्याणकारी भूगोल यानी वेलफेयर Geography से संबंधित स्मिथ और नॉक्स थे। अतिवादी या मौलिक भूगोल यानी रेडिकल Geography से संबंधित आर पीट व डेविड हार्वे हैं। भूगोल में अपवादवाद यानी एक्सेप्शनलिज्म इन Geography सोफर ने दिया था। मानसिक मानचित्र की अवधारणा गुल्ड एवं व्हाइट ने दिया था। मात्रात्मक क्रांति यानी क्वांटिटेटिव रिवॉल्यूशन को भूगोल में लाने का श्रेय पीटर हैगट व चोरले को है। टीलियोलॉजी यानी उद्देश्यवाद की अवधारणा कार्ल रिटर से संबंधित है।
आगे डिडक्टिव मेथड और इंडक्टिव मेथड दिया गया है, इनको ज़रूर से आप याद कीजिएगा, बहुत कंफ्यूजन होता है। निगमनिक यानी डिडक्टिव मेथड, सामान्य से विशिष्ट की ओर, इसमें छोटे से बड़े के तरफ इसमें जाते हैं। इसका प्रतिपादन यानी डिडक्टिव मेथड का प्रतिपादन प्लेटो ने किया था। आगमनिक यानी इंडक्टिव विधि का प्रतिपादन अरस्तु ने किया था। इस विधि में विशिष्ट से यानी बड़े चीज़ से छोटे चीज़ के तरफ हम लोग जाते हैं। अब इसको याद कैसे करेंगे, देखिए डिडक्टिव और प्लेटो, इसमें चाहे हिंदी ले लीजिए निगमनिक या डी ले लीजिए, दोनों जो है कि व्यंजन है यानी कॉन्सोनेंट है। प्लेटो का प पी दोनों जो भी है वो कॉन्सोनेंट है, तो दोनों में कॉन्सोनेंट है, एक तरफ हो गया। और दूसरे में आगमनिक का अ लीजिए चाहे इंडक्टिव का आई ले लीजिए, ये दोनों क्या है, वावेल है। अ उधर और इधर ए या अ, अरस्तु ये भी वावल है, तो ये वावल और कॉन्सोनेंट का कंसेप्ट दोनों में कर लेंगे तो आपको ये आसानी रहेगा कि किसने दिया था। आगे चलिए, एक रूपतावाद का सिद्धांत हटन ने दिया था। वर्तमान भूत की कुंजी है यानी present is key to past, ये हटन ने दिया था। कई बार हम कंफ्यूजन में पड़ जाते हैं दोस्तों कि वर्तमान भूत की कुंजी है ये हटन ने दिया था कि डटन ने दिया था। डटन और हटन कंफ्यूजन में डाल देते हैं। उसके लिए आप इस छोटे से ट्रिक को याद रखिएगा, वह वह बोलते हैं ना, वह जा रहा है, वह खा रहा है, तो वह याद रखिएगा। वर्तमान का वह और ह का हटन, वह वर्तमान भूत की कुंजी है, ये हटन ने दिया था, तो ड हट जाएगा आपका, आराम से हटन मिल जाएंगे। छठी शक्ति सिद्धांत गिलबर्ट ने दिया था। अब आ जाते हैं हम लोग निश्चयवाद की तरफ। इधर थोड़ा सा मानव भूगोल से संबंधित जो सिद्धांत है उनको देख लेते हैं। निश्चयवाद या नियतिवाद यानी डिटर्मिनिज्म को फ्रेडरिक रेटजेल ने दिया था या इसका प्रतिपादन किया था। संभववाद का प्रतिपादक विडाल डी ला ब्लास को माना जाता है। और संभववाद शब्द यानी पॉसिबिलिज्म जो वर्ड है ये फैबरे द्वारा दिया गया था, तो इसको याद रखिएगा। निश्चयवाद, संभववाद हो गया। अब हम लोग आते हैं नव निश्चयवाद पर, यानी नियो डिटर्मिनिज्म का प्रतिपादन ग्रिफिथ टेलर ने किया था। नव निश्चयवाद को ही इन्होंने वैज्ञानिक निश्चयवाद या रुको और जाओ निश्चयवाद का नाम दिया था, यानी नियो डिटर्मिनिज्म को ही ग्रिफिथ टेलर ने साइंटिफिक डिटर्मिनिज्म और स्टॉप एंड गो डिटर्मिनिज्म का नाम दिया था। नियो डिटर्मिनिज्म की जगह क्रियात्मक संभववाद यानी कि प्रैग्मेटिक पॉसिबिलिज्म शब्द का प्रयोग टैथम ने किया था। प्रेजेंट डे डिटर्मिनिज्म शब्द का प्रयोग कार्ल शावर ने किया था। प्रसंभाव्यवाद या प्रोबेबिलिज्म को ओ एच के स्पेट ने दिया था। ओ एच के स्पेट ने ही नियर पॉसिबिलिज्म शब्द का इस्तेमाल किया था।
लेबेंसराम संकल्पना और राज्य के जीवी विकास का सिद्धांत या ऑर्गेनिक एवोल्यूशन थियरी को फ्रेडरिक रेटजेल ने दिया था। प्राकृतिक प्रदेश यानी नेचुरल रीजन की संकल्पना हर्बर्टसन से संबंधित है। मानव पारिस्थितिकी की अवधारणा यानी ह्यूमन इकोलॉजी का कंसेप्ट बैरोज ने दिया था। पारिस्थितिकी स्तूप यानी इकोलॉजिकल पिरामिड की संकल्पना चार्ल्स एल्टन ने दिया था। सस्टेनेबल डेवलपमेंट की अवधारणा ब्रंटलैंड से संबंधित है। विविधता में एकता यानी unity in diversity Carl Ritter इसके प्रतिपादक हैं। क्षेत्रीय विभेद की संकल्पना यानी कंसेप्ट ऑफ एरियल डिफ्रेंसिएशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान दीजिएगा आप लोग। इसको हार्टशोर्न ने दिया था और ये यूजीसी का तो बहुत फेवरेट क्वेश्चन है। आगे देखिए, निकटतम पड़ोसी विश्लेषण यानी नियरेस्ट नेबरहुड एनालिसिस किससे संबंधित है या इसको किसने डेवलप किया था? तो क्लार्क व इवांस ने इसे दिया था। पुरोगामी उपांत की संकल्पना बहुत इंपॉर्टेंट है, कंसेप्ट ऑफ पायनियर फ्रिंज, इसे आयशा बोमेन ने दिया था। मोबिलिटी ट्रांजिशन की संकल्पना जेलिंस्की ने दिया था। प्रवास कटिबंध सिद्धांत या कटिबंध स्तर सिद्धांत, या इसको इंग्लिश में ही याद रखिएगा आप लोग, माइग्रेशन जोन थियरी या जोन एंड स्ट्रेटा थियरी इसे कहते हैं। ये ग्रिफिथ टेलर, जी टेलर यानी ग्रिफिथ टेलर ने दिया था। इसको एकदम से याद रखिएगा, बहुत पूछता है इसको। सामाजिक डार्विनवाद के संस्थापक कौन माने जाते हैं? हर्बर्ट स्पेंसर को सामाजिक डार्विनवाद का जो है संस्थापक माना जाता है। यदि मान लीजिए सामाजिक डार्विनवाद देता है और हर्बर्ट स्पेंसर आगे नहीं रहते हैं तो उसमें देखिएगा फ्रेडरिक रेटजेल दिए हैं क्या। यदि फ्रेडरिक रेटजेल दिए हैं तो उसको आप लोग ठीक करेंगे, क्योंकि फ्रेडरिक रेटजेल का जो मूल दर्शन भौतिक पर्यावरण में सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट वाक्यांश पर आधारित है, वह सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट शब्द किसके द्वारा दिया गया था? हर्बर्ट स्पेंसर द्वारा दिया गया था और उसी पर आधारित फ्रेडरिक, फ्रेडरिक रेटजेल का मूल दर्शन था, इसलिए उससे संबंधित सामाजिक डार्विनवाद से संबंधित फ्रेडरिक रेटजेल को भी माना जाता है। तो दोस्तों, यह वीडियो मैं बहुत ही मेहनत करके और बहुत जगहों से और बहुत विश्वसनीय डाटा के माध्यम से इसको मैं बनाया हूँ। आप इसको याद कीजिएगा और इसको ज़रूरत हो तो आप नोट्स बना लीजिए, नहीं तो इसको आप डाउनलोड करके बार-बार सुनिए, बार-बार सुनिए। इसके बिना कोई भी परीक्षा निकालना असंभव है। ये हर हाल में आपको याद रहना है। और आप लोगों से एक निवेदन है कि यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, इसलिए आप भूगोल से संबंधित जो भी लोग तैयारी कर रहे हों उन्हें इसे शेयर करने का कष्ट करें।